नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो अमेरिका के लिए एक बहुत ही बड़ा झटका सामने आया है। उनका hypersonic missile का जो टेस्ट है वो तीसरी बार एक ही साल के अंदर फेल हो चुका है। सन 2021 में यूएस ने यह तय किया था कि वो तीन टेस्ट करने वाले हैं और तीनों के तीनों टेस्ट यहां पर यूएसए के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले थे, वो तीनों के तीनों फेल हो चुके हैं। आप यहां पे देख सकते हैं the Warzone ने सबसे पहले इसको रिपोर्ट किया। Third test of the air forces hypersonic weapon has failed like the ones before it. So इस पर्टिकुलर वर्ष में कुल मिला के तीन टेस्ट यूएस के फेल हो चुके हैं। बात करेंगे कि ये वाला जो तीसरा टेस्ट फेल हुआ है ये क्यों फेल हुआ है। ऑल्सो चर्चा करी जाएगी कि पिछले वाले दो टेस्ट जो फेल हुए थे वो किस वजह से फेल हुए थे, and on a bigger scale ये भी बात करी जाएगी कि hypersonic वेपन्स को लेकर जो रेस चल रही है उसमें यूएसए का फिलहाल क्या हाल है। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा Unacademy ऐप पे मुझे फॉलो कर सकते हैं using this particular handle Anirudh 15A। Right, so as you can see, तीसरा टेस्ट यूएसए का यहां पर फेल हो चुका है। यूएस एयरफोर्स के द्वारा कंडक्ट किया जाने वाला जो hypersonic missile का टेस्ट है उसका नाम था AGM 183A। आप यहां पे देख सकते हैं AGM 183A और यूएस का पॉपुलर मैन्युफैक्चरर लॉकहीड मार्टिन के द्वारा इस missile को मैन्युफैक्चर करवाया गया था। यह भी देख सकते हैं the hypersonic missile test has failed for the third time according to a recent report by the Warzone. Now ये टेस्ट क्यों फेल हुआ है? यहां पर जो एयरफोर्स की एलसीएमसी की आपकी ब्रांच है यूएस की, उन्होंने बताया है that the prototype missile failed to detach from its B-52H bomber due to an unknown error. ना हो सकता है कि यूएसए बेसिकली अपनी इज्जत को बचाने के लिए यहां पर नहीं सामने ला रहा कि वहां वजह क्या थी, और हो सकता है कि वाकई में ऐसा हुआ हो, लेकिन उन्होंने मीडिया को केवल इतना ही बताया है because of an unknown error ये वाला जो B-52H bomber था वो यहां से डिटैच नहीं हो पाया था। आपके सामने जो फोटो मैं पेश कर रहा हूं ये यूएस की एक फ्लैगशिप बॉम्बर है जिसका नाम है B-52, और यूएसए इस पर्टिकुलर बॉम्बर को पिछले लगभग 60-70 सालों से इस्तेमाल करता आ रहा है। आप देख सकते हैं ये वाला यूएस का B-52H bomber है। इसमें किस तरीके से AGM 183A को इंक्लूड किया जाता है और ये यहां पे फायर करवाई जाती है। नाउ इसके पहले जो पहला टेस्ट फेल हुआ था वो इसी साल अप्रैल की बात है, तब भी लगभग सेम चीज हुई थी। Air force hypersonic missile fails to detach from the plane during test. तो यहां पर भी सेम चीज हुई है कि आपका जो आ, missile था वो B-52H bomber से डिटैच डिटैच होने में असफल रहा, और पहले टेस्ट में भी एग्जैक्टली सेम चीज हुई थी कि जो missile थी वो वहां से असल में डिटैच ही नहीं हो पाई थी। जो दूसरे टेस्ट में क्या दिक्कत देखने को मिली थी कि missile तो एयरफोर्स वाला जो उनका विमान था उससे तो डिटैच हो चुकी था, लेकिन जो रॉकेट मोटर था वो यहां पर इग्नाइट नहीं हुआ था। आप देख सकते हैं ये वाला जो दूसरा असफल असफल टेस्ट यूएस को देखने को मिला था। इसमें US air force said its second test of the air launched rapid response weapon hypersonic missile failed after the rocket motor did not ignite. तो पहला स्टेप वहां पे सही रहा, लेकिन दूसरा स्टेप वहां पे खराब हो चुका था। अगर हम लोग बात करें कि यूएस की जो hypersonic missile है वो किस तरीके से काम करती है, आप बेहतर समझ पाएंगे कि ये टेस्ट बेसिकली किस स्टेज पे जाके फेल हो रहे हैं। ये देखिए, hypersonic missile में क्या होता है कि स्टार्टिंग में तो आपकी जो missile है वो यहां से एक बार लॉन्च होना शुरू होती है। एक बार ये लॉन्च होती है तो एटमॉस्फेयर के बाहर चली जाती है, उसके बाद एटमॉस्फेयर के अंदर री एंट्री करती है। इमेजिन कीजिए कि ये धरती का जो सरफेस है इस तरीके से कर्व्ड सरफेस है, और ये एक बार आउट एटमॉस्फेयर के बाहर चली जाती है, फिर री एंट्री करने की कोशिश करती है। जब ये री एंट्री करने की कोशिश करती है, री एंट्री करने के बाद यहां पर ये वाली जो missile है इसका डिटैच होना काफी इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद ये एक ग्लाइड व्हीकल की तरह आगे जाती है। इस तरीके से ग्लाइड करते करते ये फाइनली अपने टारगेट को वर्टिकली जाके हिट करती है। नाउ बिकॉज ये यहां पर ही आपका फेलियर हो रहा है, डिटैचमेंट नहीं हो पा रही है, तो ग्लाइडिंग यहां पर आगे नहीं हो पा रही है। ये वाला फेज अगर आपकी missile नहीं पूरा कर पाती है, उस केस में हम उस missile को असफल परीक्षण के कैटेगरी के अंदर मानेंगे। और यूएसए का जो पहला टेस्ट था और जो तीसरा टेस्ट था, दोनों में सेम दिक्कत देखने को मिली थी। ये ग्लाइड वाला phase is one of the key phases in the test of the hypersonic missiles. जो बड़ी यहां पे सवाल सामने आता है, जो बड़ा सवाल सामने आता है, वो बेसिकली ये है कि दुनिया भर में जो चल रही hypersonic missiles की रेस है उसमें यूएसए असल में काफी पीछे छूट चुका है। Russia और China की बात करें तो वो लोग काफी आगे बढ़ चुके हैं। इनफैक्ट यहां पर यूएसए के ही एक जनरल है जिनका नाम है जनरल थॉम्सन, उन्होंने कहा in terms of the hypersonic programs we are not as advanced as the Chinese और द रशियंस। आप देख सकते हैं US space force lags behind Russia China in hypersonic weapons capabilities. ये वाली खबर हाल ही में सामने आई थी, 21 नवंबर की बात है। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो China जो कि यूएसए में, यूएसए से डिफेंस के क्षेत्र में काफी पीछे है, उन्होंने ऑलरेडी hypersonic वेपन्स को फील्ड करना शुरू कर दिया है, जबकि पेंटागन जो कि यूएसए का डिफेंस देखता है वो अभी तक केवल टेस्टिंग में ही लगा हुआ है। इनफैक्ट एक्सपर्ट्स ने यह भी आंकड़े सामने पेश किए हैं कि पेंटागन तो केवल एक साल में 9 टेस्ट कर रहा है मिसाइलों के, लेकिन China more than 100 test missiles के यहां पर कंडक्ट करवा रहा है। इतना ही नहीं, आपके सामने है Russia नेवी ने इस साल में कई सारे टेस्ट को कंडक्ट करवा लिया है। Not just the Russian navy, Russian air force ने भी hypersonic missile को टेस्ट कर लिया है, और इनका जो लेटेस्ट टेस्ट हुआ था ये नवंबर 29 को कंडक्ट करवाया गया था। Russia की जो hypersonic missiles हैं उनका नाम है जिरकॉन। ये एक पूरी सीरीज ऑफ missiles हैं जो कि Russia की अलग-अलग सेनाएं टेस्ट कर चुकी हैं और Russia ने सारे के सारे टेस्ट काफी सक्सेसफुल यहां पे कंडक्ट करवाए हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं Russia carries out another successful test of the Zircon hypersonic missile, but again यूएसए यहां पे काफी पीछे छूट चुका है। China ने इनफैक्ट नई स्पेस कैपेबिलिटी को टेस्ट किया with the hypersonic missile and also China launch second missile during the July hypersonic test. कई सारी इस तरह की रिपोर्ट सामने आ रही हैं और ये दोनों की दोनों कंट्रीज इसमें सफल भी साबित हुई हैं, लेकिन यूएसए यहां पर असफल साबित हो रहा है। अब यूएसए के लिए आगे क्या है, तो यूएसए ने यहां पर घोषित कर दिया है the service would resume testing the hypersonic weapon as quickly as possible, the system would be return to the factory to analyse its telemetry and the onboard data. In fact जो दूसरा टेस्ट हुआ था और जो पहला टेस्ट हुआ था उसके अंदर भी जांच चल रही है। अब यूएसए के ऊपर एक और मुसीबत आन पड़ी है कि उनको इस तीसरे टेस्ट की भी जांच करनी पड़ेगी, तभी जाकर के वो अपना नेक्स्ट टेस्ट यहां पे कंडक्ट करवा पाएंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग अपनी UPSC की तैयारी को Unacademy से करना चाहते हैं तो ये वाले प्राइस में आपको ये वाला पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। इसमें भी आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इसमें आपको ANIUPSC कोड इस्तेमाल करने में ये सारे के सारे फायदे भी मिलने वाले हैं। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन एंड बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये लेटेस्ट प्राइसेस हैं जो कि आपको अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, तो जल्दी कीजिए और इस सब्सक्रिप्शन को परचेज कर लीजिए। साथ ही में ये लेटेस्ट बैचेस हैं जो कि आपके लिए अवेलेबल करवाए जाएंगे। ट्वेंटी दिसंबर को शुरू होने वाले हैं। बाईस और तेईस के विद्यार्थियों के लिए अलग रूप से बैचेस को शुरू करवाया जाएगा। इसके साथ में इस रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है कॉम्बैट में, जिसमें you have to use the referral code ANIUPSC so that आपको स्कॉलरशिप मिल सके। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.